चले आइए SIWAN शहर स्थित डीएवी कॉलेज मोड़ के निकट महाकाल कंप्यूटर्स में नामांकन प्रक्रिया जारी है। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें सात शून्य शून्य उनचास पचहत्तर आठ सौ तिरासी पर।
अगर आप चाहते हैं अपने बच्चों का सर्वांगीण विकास तो उनका नामांकन कराइए सूफिया पब्लिक स्कूल में। Affiliated to CBSE New Delhi ten plus two तक कम खर्च में वर्ल्ड क्लास एजुकेशन। अधिक जानकारी के लिए कॉल करें nine one double five double nine double four double nine. में नामांकन जारी है। Sufia public school, S K G sugar mill bypass road, Siwan. Admission free for girls. हम संवारेंगे आपके बच्चों का भविष्य। हम हैं Sufia public school, S K G sugar mill bypass road, Siwan.
नमस्कार, आप देख रहे हैं ATN LIVE और मैं हूं चंदन। जिस तरीके से कोरोना का जो कहर है धीरे धीरे बढ़ रहा है और ऐसे में देखा जा रहा है कि SIWAN की जो प्रशासन है बिल्कुल सजग है और इन्हीं सब कई ऐसे मुद्दे हैं जो कि आम लोगों तक आ, उसकी जानकारी पहुंचाई जा सके कि कैसे लोगों को आ, जागरूक रहना है कोरोना से बचने के लिए, क्योंकि हमारी और आपकी ज़िंदगी को बचाना बहुत ही महत्वपूर्ण है। और आज इसी को लेकर के हम पहुंचे हुए हैं SIWAN के तेज़ तर्रार जिलाधिकारी अमित कुमार पांडे के पास। सबसे पहले सर ATN LIVE में आपका स्वागत।
बहुत बहुत धन्यवाद चंदन जी।
सर, सवाल यह है कि जिस तरीके से धीरे धीरे संख्या बढ़ रही है, प्रशासनिक तैयारियां क्या कुछ है ताकि लोगों के पास एक मैसेज जाए?
देखिए, हम लोगों की तैयारी इस प्रेजेंट वेव में दो तरफा है। एक है हम लोगों की कि जितने पॉजिटिव हमें मिलें उनको होम आइसोलेट करना है हम लोगों को, और इसमें लगभग जो 320 के आसपास हमारे केसेस हैं उसमें 12 या 13 केसेस को छोड़ के लभी लगभग सारे ही होम आइसोलेटेड हैं। तो हम लोग का पहला फोकस देखा जाए तो ट्रीटमेंट और जो कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं उनको आइसोलेट करने पे है पूरा फोकस। और साथ ही साथ हम लोग अपना जो दायरा है उसको भी काफ़ी बढ़ा चुके हैं। जैसे रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, इसको रैंडम हम लोग चेकिंग कर रहे हैं। वहाँ से हमको अगर पॉजिटिव केसेस मिलते हैं, संक्रमण को समझने की कोशिश की जा रही है कहाँ से ज़्यादा पाए जा रहे हैं, तो उसी हिसाब से हम लोग अपनी टेस्टिंग की रणनीति भी बदलते जा रहे हैं बराबर। तो टेस्टिंग पे काफ़ी हम लोगों का फोकस है। ढाई हज़ार से तीन हज़ार टेस्ट हम लोग बराबर कर रहे हैं, जिसमें कि लगभग 800 से हज़ार के बीच में हमारा R T P C R और ट्रूनेट मिला के है, जो कि एक अच्छी संख्या है। साथ ही साथ माइक्रो कंटेनमेंट जोन्स जो हम लोग बना रहे हैं उसका मैनेजमेंट एक्चुअली बहुत इंपॉर्टेंट है। वो एक ऐसा जोन है जो आ, माना जाता है कि उसके अंदर ही संदेहास्पद जो केसेस रहते हैं वो आ, उनका हम लोग हंड्रेड परसेंट कम से कम एंटीजन टेस्ट के माध्यम से उसका टेस्टिंग कराने की कोशिश की जाती है। अगर उसमें से कोई पॉजिटिव आता है तो उनको भी होम आइसोलेशन पे रखने की पूरी हिदायत दी जाती है। दूसरा हम लोगों का जो पूरा फोकस रहता है वो ये रहता है कि कोई सिम्टोमेटिक केस अगर उसका ऑक्सीजन लेवल कम हो जाए या उसको कोई दिक्कत हो तो वो हमारे कोविड कॉल सेंटर जो हमारे बने हुए हैं बराबर उनसे कॉल भी जाता है ऐसे पेशेंट्स को, उस पर वो लोग इन्फॉर्म भी कर सकते हैं और उस इन्फॉर्मेशन के आधार पे कुल 12 ऐसे व्यक्ति जिनका हालत उतनी अच्छी नहीं है कि उनको होम आइसोलेशन में रखा जाए, वो D C H C Maharajganj में रखे गए हैं और उनकी कंडीशन काफ़ी अच्छी है, काफ़ी सुधार है। तो ये दो पॉइंट्स हैं जिस पे हम लोग बराबर फोकस कर रहे हैं। इसके अलावा टीकाकरण में हम लोगों का एक विशेष फोकस है, क्योंकि जैसा हम सभी जानते हैं कि अभी टीका अवेलेबल है तो वो इकलौता बचाव है फ़िलहाल। लेकिन फिर वही चीज़ हम लोगों को ध्यान में रखना है कि टीका लेने के बाद भी कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर जैसे सोशल डिस्टेंसिंग का पालन बराबर करते रहना है। तो मैं हमारी SIWAN की जनता से मैं यही अपील करूँगा कि सोशल डिस्टेंसिंग का पूर्ण रूप से पालन करते हुए जब भी उनको मौका मिले तो वैक्सीन ज़रूर लें। और एक बात का ध्यान हमेशा रखें कि जिस दिन पहला वैक्सीन लें उससे 42 दिन बाद ही दूसरा वैक्सीन लेना है उनको, 42 दिन से 56 दिन के बीच में। तो बेस्ट होगा कि आज अगर आपने वैक्सीन लिया है तो 50 दिन के बाद दूसरा डोज ले लें आप लोग। तो आ, आ, मुझे पूरा विश्वास है कि चूँकि केसेस तो बढ़ रहे हैं, लेकिन लोगों में भी जो एक कोऑपरेशन की भावना है, वायलेशंस बहुत कम देखे जा रहे हैं और जो गाइडलाइंस स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा दी जा रही है उसका अनुपालन भी काफ़ी सख्ती से लोग खुद करते दिखाई दे रहे हैं। प्रशासन को लास्ट ईयर के जैसे उतनी मेहनत नहीं करनी पड़ रही है, मात्र अपील से, मीडिया के द्वारा जो अपील की जा रही है, एक एक टीम की तरह जिला, जिलावासी, जिला का प्रशासन काम कर रहा है इसमें।
तो सर जैसे कि अगर पॉजिटिव संख्या जो है वो टोटल सर ये जानेंगे पहले कि क्या अभी ज़िले का आंकड़ा क्या है, पॉजिटिव मरीजों की संख्या कितनी है या कितनी थी और रिकवरी किस तरीके से है?
देखिए, इसमें लगभग 320 के आसपास हमारे पास पॉजिटिव केसेस हैं और इसमें 12 केसेस ऐसे हैं जो जिनकी हालत माइल्ड सिम्टोमेटिक हम लोग बोल सकते हैं, जिनको सिम्टम्स हैं, हालांकि ऑक्सीजन लेवल काफ़ी अच्छा है इन लोगों का। तो इन लोगों को हम लोगों ने, जो हम लोगों ने एक फैसिलिटी क्रिएट की है महाराजगंज अनुमंडल अस्पताल में, जिसको DCHC बोलते हैं, डेडिकेटेड कोविड हेल्थ सेंटर, उसमें हम लोगों ने रखा हुआ है। तो इस हिसाब से अगर देखा जाए तो बारह केसेस कुल 320 केसेस में, जो कि काफ़ी कम संख्या है, वो हमने इनको अलग से डेडिकेटेड फैसिलिटी में रखा हुआ है, लेकिन और सारे लोग होम आइसोलेशन में हैं, उनको किट वगैरह दिया जा रहा है। तो अगर संख्या बढ़ती भी है फ्यूचर में तो इस, इस रेशियो को आप अच्छे से समझ सकते हैं कि दस बटा तीन सौ बीस कोई ख़ास परसेंटेज नहीं है। तो एक तरह से देखा जाए तो आगे अगर पॉजिटिव केसेस और बढ़ते हैं, जो कि बढ़ेंगे भी, तो उन सभी को होम आइसोलेशन में रहना चाहिए और उसमें जो किट इनको दी जाती है सरकार की तरफ से वो उनको दी जाएगी और उसको प्रॉपर एडमिनिस्टर करें दस दिन तक, चौदह दिन तक होम आइसोलेशन में रहना होता है। मुझे पूरा विश्वास है जो हम लोगों ने देखा है, अब ऐसे तो कई का, काफ़ी केसेस आ चुके हैं, लेकिन बहुत लोग रिकवर करके वापस भी जा चुके हैं। और पिछले करीब पंद्रह से बीस दिन में एक डेथ देखी गई है जो कि बिल्कुल कोमॉर्बिडिटी काफ़ी हाई थी और वो व्यक्ति लेट आया खुद टेस्ट कराने। तो एक अपील ये भी रहेगी आपके माध्यम से कि लोग थोड़ा भी सिम्टोमेटिक हों तो नियरेस्ट पीएचसी, सीएचसी या सदर अस्पताल, कहीं भी हेल्थ फैसिलिटी है, सब जगह टेस्टिंग हो रही है, अपना टेस्ट ज़रूर करा लें आके।
तो सर ऐसा भी नंबर है टोल फ्री नंबर, या लोग जब भी इमरजेंसी हो तो उस पर टोल फ्री पे कॉल करें या कुछ कुछ मैसेज करें, कुछ इस तरह का सर है क्या हमारे चैनल के माध्यम से क्या संदेश?
देखिए, हमारे पास दो नंबर हैं, एक जिला का कंट्रोल रूम है और एक हमारे पास कोविड कॉल सेंटर का एक डेडिकेटेड नंबर है जो कि बराबर न्यूज़पेपर में भी आते रहता है। इसको मैं अलग से आपको मैसेज भी कर दूंगा। ये एक ऐसी फैसिलिटी है जो कि काफ़ी कारगर सिद्ध हुई है इस पर्टिकुलर वेव में, पहले भी इसका इस्तेमाल काफ़ी अच्छे से किया जाता रहा है। ये टोल फ्री नंबर है। अगर कोई भी व्यक्ति, किसी भी व्यक्ति को पूरे ज़िले में अगर कहीं सांस की दिक्कत हो रही है या उनको ऐसा लगता है कि चूँकि नई नई तरह की बीमारी है, इसमें बहुत ज़्यादा लोगों को वैसा कोई एक्सपीरियंस नहीं है पहले, जैसे डायबिटीज़ या बीपी में होता है, तो घबराहट इसमें ज़्यादा होती है। तो खाली शक के बिना पे अगर उनको लगता है कि मेरी तबीयत ख़राब है या मेरा ऑक्सीजन लेवल कम है, मुझे ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो उस पर कॉल करके एक परामर्श भी ले सकते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए। और अगर कोई नीडी है, जैसा मैंने बताया आपको बारह केसेस नीडी थे, ऑक्सीजन चाहिए था, तो इसी टोल फ्री नंबर के माध्यम से उनको मिला है। एम्बुलेंस वहाँ जाएगी और उनको ले के प्रॉपर डीसीएचसी में भर्ती कराई जा, कराया जाएगा। एक हेल्थ सेंटर हम लोग और खोल रहे हैं डाइट SIWAN सदर ब्लॉक में ही, वो हंड्रेड बेडेड वो भी रहेगा, वो भी ऐसी फैसिलिटी रहेगी। तो उस नंबर पे कोई भी फ़ोन करके अगर अपना सिम्टम्स बताते हैं और ऐसा हम लोगों को लगता है कि नहीं इनको ऑक्सीजन की ज़रूरत है, तो हम लोग एम्बुलेंस भेज के उसको वहाँ पे भर्ती कराएंगे और जब वो स्वस्थ हो जाएंगे तो फिर वो अपने घर जा सकते हैं।
अभी सर जैसे कि रामनवमी जैसे त्यौहार भी हैं, उसके बाद से रमज़ान शुरू हो रहा है, ईद जैसे त्यौहार हैं, तो धार्मिक जो भी सर स्थल है वो तो बंद करा दिए गए हैं, पूजा पाठ या फिर नमाज ये सब नहीं हो रहा है, तो उनके लिए क्या कुछ गाइडलाइंस है? क्या रामनवमी का जो जुलूस है या फिर जो पूजा होती है ये सब नहीं होगा, ईद जो है ये नहीं होगा, ये तो कोरोना महामारी है, बड़ी महामारी है, इसके लिए सरकार की क्या गाइडलाइंस?
इसमें देखिए, सार्वजनिक स्थानों पे किसी भी प्रकार का जुलूस या जो लोग इकट्ठा होते हैं वो पूर्ण रूप से बैन रहेंगे। इसमें सरकार का भी गाइडलाइन बहुत स्पष्ट है और लोगों को भी इस चीज़ पे विचार करना चाहिए, विमर्श करना चाहिए। और ये जो गाइडलाइंस आई है वो अलग-अलग सेक्शंस से विमर्श के बाद ही आई है। तो मुझे लगता है कि इसमें सबको पालन करना भी चाहिए। इनफैक्ट बहुत लोग जो परमिशन ले रहे थे उन्होंने अपना परमिशन विड्रॉ भी कर लिया है। अब सारे तरह के जितने भी तरह के कार्यक्रम हैं, चाहे वो सरकारी हो चाहे निजी हो, वो सारे ही हम लोगों ने बैन कर दिए हैं फ़िलहाल अभी तीस अप्रैल तक। लेकिन
सर आपको क्या लग रहा है एज ए डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, आपने सर पिछले बार जब आप सर कमान संभाले थे उसी समय लॉकडाउन हुआ था और लगातार आप फील्ड में भी बने रहे थे, क्या लग रहा है कि उस समय लोग जागरूक हैं या उससे ज़्यादा आज जागरूक हैं? प्रशासन जिस तरीके से प्रचार प्रसार कर रही है, अब लोगों को शायद ऐसा क्या सर लग रहा है कि इससे अब बचना होगा किसी भी हाल में?
देखिए, लोग बिल्कुल जागरूकता आ चुकी है लोगों में कि इस बीमारी का लो, लोगों के दिमाग में ये चीज़ जा चुका है कि इस बीमारी का जब तक दवाई नहीं थी तो वही एक इलाज था, सोशल डिस्टेंसिंग, दो गज की दूरी का अनुपालन। लेकिन अब जब दवाई है तो लोगों के दिमाग में ये चीज़ बैठ गई है कि दवाई ही एकमात्र सॉल्यूशन है। लेकिन अभी भी जो लोगों को अपने दिमाग में बैठाना है कि दवाई लेने के बाद, ये दोनों डोज लेने के बाद भी, जैसे जो कहा जा रहा है दवाई भी और कड़ाई भी, तो कड़ाई का अनुपालन अभी भी करना है, दो गज की दूरी अभी भी बना के रखना है। और कहीं ऐसा आपको लगता है कि कोरोना हो सकता है, अमूमन भीड़ भाड़ वाले इलाके में ही होता है, तो कित-, आप दवाई ले भी लिए हैं तब भी वहाँ मत जाइए, आप क्यों जाएंगे, नहीं जाना चाहिए बिल्कुल। तो पहले पिछले साल लोगों को ये सीख मिल गई सोशल डिस्टेंसिंग होना चाहिए। इस बार दवाई मिल रही है, आराम से लोग ले भी रहे हैं और काफ़ी तेज़ी से टीकाकरण अभियान चल रहा है। लेकिन अब लोगों को ये चीज़ ज़रूर समझना चाहिए, उसमें अभी थोड़ा लोगों में इस बात की कमी देखी गई है। लेकिन जैसे जैसे ये संक्रमण बढ़ रहा है, हम लोग का प्रचार प्रसार भी बढ़ रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा भी इस तरह का आह्वान संदेश आ रहा है, लोग इस चीज़ को समझ रहे हैं। लेकिन जितना जल्दी लोग इस चीज़ को समझ लें उतना ही अच्छा रहेगा और हम लोग जल्दी से इस बीमारी के इस वेव से फ़िलहाल निकल पाएंगे।
सर स्कूल कॉलेज की तिथि है आगे जो बंद रखने के लिए, और फिर उसके बाद सर कि स्कूल कॉलेज के बाद से जिस तरीके से सात बजे शाम को दुकानें भी बंद हो जा रही हैं, ये कब तक के लिए है या फिर उसको आगे भी क्या इस स्थिति देख करके?
देखिए, अभी तो फ़िलहाल है ही, और टाइम टू टाइम जैसे जैसे डायरेक्शंस चेंज होंगे हम लोग उसको आपको एडवांस में कम्युनिकेट करेंगे। अभी तो फ़िलहाल है ये।
अंत में सर क्या अपील होगी हमारे चैनल के माध्यम से, ATN LIVE के माध्यम से तमाम SIWAN जिले के लोगों को, कैसे आपको जिला प्रशासन के लोगों को कोऑपरेट करें ताकि इस बीमारी से लोगों को बचाया जा सके?
देखिए, इसमें आ, मैं अपने पूरे जिला वासियों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूँगा। इसमें वैसी कोई ऐसी कोई नई अपील मेरे द्वारा शायद करने की ज़रूरत नहीं है। ऑलरेडी लोग इसका अनुपालन कर रहे हैं।
मैं सर्वप्रथम अपने जिला वासियों को, सभी व्यक्तियों को धन्यवाद देना चाहूँगा कि जो भी गाइडलाइन सरकार के द्वारा निकाली जा रही हैं उसका अक्षरशः ये लोग अनुपालन कर रहे हैं। बाज़ारों में अब वैसी भीड़ नहीं दिख रही है। अब कहीं-कहीं इश्यूज़ रह रहे हैं तो उसको हम लोग बहुत आपस में एक म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग के बेसिस पे ही उसको हल कर रहे हैं। लेकिन अभी भी अगर मुझे कोई अपील करना है तो मैं वो बस इतना ही लोगों से अपील करूँगा कि फ़िलहाल जब तक संक्रमण बना हुआ है आप लोग भी ज़रूरी काम के लिए घर से बाहर निकलें। टीकाकरण अभियान में जब आपका नंबर आए, जब आप एलिजिबिलिटी हो जाए तो टीकाकरण ज़रूर ले लें और जिस दिन लें उससे पचासवें दिन दूसरा डोज बिल्कुल आप लोग लेना सुनिश्चित करें और दवा लेने के बाद सोशल डिस्टेंसिंग और कड़ाई का अनुपालन बिल्कुल करें। और last but not the least, अगर आपको कहीं भी लगता है कि आपकी तबीयत ख़राब है तो बिल्कुल जाएं, टेस्ट कराएं। अगर कोई दिक्कत होती है तो आप वही एक टोल फ्री नंबर है जो कि मैं आपको अभी बता दूंगा अलग से लिख के, उस पर आप इन्फॉर्म करेंगे मेरी तबीयत ख़राब, मुझे टेस्ट की ज़रूरत है, जिससे कि वो लोग तुरंत तुरंत आइसोलेट हो पाएँ और किसी को ऑक्सीजन ज़रूरत हो तो आप।
एक सर अंतिम सवाल होगा कि अगर कोरोना पॉजिटिव मरीज कोई पाए जा रहे हैं, बहुत सारे सर अपने यहाँ निजी नर्सिंग होम है, वो लोग अगर चाहते हों कि हम लोग भी अपने यहाँ व्यवस्था दें ताकि हम लोग समाज सेवा करें या फिर लोगों को बचाएं, जान बचाएं, इसके लिए सर क्या कुछ आप लोगों ने सोचा?
देखिए, इसमें इसको देखना पड़ेगा कि वो जो लोग हैं वो किस तरह की व्यवस्था रखे हुए हैं, क्योंकि इसमें कोविड पेशेंट्स को ट्रीट करने के लिए एक स्पेसिफिक प्रोटोकॉल बना हुआ है, उससे कम स्टैंडर्ड को एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा, ये राज्य सरकार की तरफ से गाइडलाइन है। तो अगर ऐसे अब जो भी लोग हैं, जैसे पिछली बार भी बना था श्री साई मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, तो उसने वो स्टैंडर्ड फॉलो किया था। तो अगर ऐसा कोई हॉस्पिटल है जिसको लगता है कि वैसा स्टैंडर्ड फॉलो कर सकता है, जो लेवल थ्री फैसिलिटी या कोविड केयर दे सकता है ऐसे पेशेंट्स को, तो बिल्कुल हम सिविल सर्जन के माध्यम से ऐसे लोग अप्रोच कर सकते हैं और हम लोग उसको फिर रजिस्ट्रेशन करवाएंगे आगे राज्य सरकार से।
बिल्कुल, आपने देखा कि SIWAN के जिलाधिकारी अमित कुमार पांडे जी से बातचीत चल रही थी। बहुत अच्छे तरीके से सभी बातों को एक एक करके पॉइंट बाय पॉइंट इन्होंने बताने का काम किया। और हमारी भी गुजारिश होगी तमाम लोगों से, हालांकि लोग जो है काफ़ी जागरूक हो चुके हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं यह लग रहा है कि कोरोना है और बहुत बड़ी बीमारी है और इससे अगर बचना है तो सबसे पहले अगर बाज़ारों में ज़रूरत हो तो जाएं और अपने चेहरे पे मास्क लगाकर चलें, सोशल डिस्टेंसिंग का ज़रूर पालन करें, तभी इससे बड़ी बीमारी से बचाया जा सकता है। और जिस तरीके से SIWAN के जिलाधिकारी ने एक बड़ी अपील भी लोगों से की है, यह भी कहा है कि लोगों का लगातार हमें साथ भी मिलता आया है और आगे भी इस तरीके से कोऑपरेशन मिलता रहे ताकि इस बीमारी से लोगों को बचाया जा सके। इन्होंने यह भी बताया कि कई जगहों पे आइसोलेशन केंद्र या कई तरह की व्यवस्थाएं ऑक्सीजन से लेकर के सब कुछ वहाँ पे मिलेंगी, तो निधड़क आप टोल फ्री नंबर हम डिस्प्ले भी करेंगे, उस पर निधड़क आप उस पर कॉल कर सकते हैं या फिर एक मैसेज देने के लिए भी नंबर हम आपको डिस्प्ले करेंगे, उस पर आप अगर आपकी तबीयत ज़्यादा डिस्टर्ब हो, ज़्यादा ख़राब हो, इस तरीके से ऑक्सीजन की कमी हो, तो आप उस पर आप सीधे संपर्क करके और सहायता ले सकते हैं। हमारे सहयोगी आशीष कुमार गोलू के साथ चंदन कुमार, ATN LIVE, SIWAN।
मैं नहीं, मेरा काम बोलता है। Commerce by Vishal sir. Twelfth का new batch start and BCom का न्यू बैच स्टार्ट। जो स्टूडेंट एलेवेंथ नहीं पढ़े हैं या कमज़ोर है तो उन्हें कॉमर्स के बेसिक पढ़ाकर ट्वेल्थ का सिलेबस स्टार्ट किया जाएगा। यहाँ पर accountancy, economics, business studies, EPS चारों विषय की समय से सिलेबस पूरी कराई जाएगी। SIWAN की एकमात्र ऐसी संस्था जहाँ lesson by lesson objective notes दिया जाएगा। वीकली टेस्ट की है व्यवस्था। एक लेसन के पूरा होने पर टेस्ट की है व्यवस्था। संडे को एक्स्ट्रा क्लासेज, कमजोर स्टूडेंट के लिए स्पेशल क्लासेज की व्यवस्था। पता रामराज्य मोड़, हनुमान चाय दुकान के पास, SIWAN. Mobile number nine seven zero eight nine four one zero three eight.
City Montessori School admission is going on nursery to tenth on session 2021-22 नामांकन कराने पर 10 मार्च तक विशेष छूट। World class infrastructure, WiFi campus, CCTV monitoring, trained and experienced faculty, language development programs, sports training, computer classes, digital classroom, exhaustive library, rich learning material, art and craft studio, director Ashok Kumar Singh. समय समय पर साइंस एग्जीबिशन का आयोजन। आज ही अपने बच्चों का एडमिशन कराएं सिटी मॉन्टेसरी स्कूल, गांधी मैदान, बुढ़िया माई मंदिर के पास, SIWAN. Mobile number double nine three four nine eight nine two nine five.
आभूषण की दुनिया में एक विश्वसनीय नाम न्यू भारतीय अलंकार ज्वेलर्स, हॉलमार्क जेवर के विक्रेता, सुनार टोली चौक, शांति वट वृक्ष के ठीक सामने, SIWAN. हमारे यहाँ आकर्षक एवं शुद्ध हॉलमार्क जेवरों की उचित मूल्य पर खरीदारी करें। व्यवहार व विश्वास हमारी पहचान। न्यू भारतीय अलंकार ज्वेलर्स, सुनार टोली चौक, शांति वट वृक्ष के सामने, SIWAN. मोबाइल नंबर नौ छः तीन एक चार शून्य दो पाँच पाँच तीन।
बड़े बड़े महानगरों के तर्ज पर खुल गया लाइटिंग की दुनिया का बेताज बादशाह आरजेड इलेक्ट्रिकल्स, कागजी मोहल्ला मोड़, SIWAN. आरजेड इलेक्ट्रिकल्स लेकर आया है एक से बढ़कर एक डिजाइनों में झूमर, wall light, fancy light, wiring materials, पंखा और कूलर। अपने मकान या दुकान या शोरूम को सजाना हो तो आज ही चले आरजेड इलेक्ट्रिकल्स, कागजी मोहल्ला मोड़, SIWAN, क्योंकि इससे किफायती दरों पर कहीं भी आपको झूमर और लाइट नहीं मिलेंगे। हमारा मोबाइल नंबर है seven five four three five eight six seven eight six seven nine zero three one one six six one four. Proprietor Mohammad Arshad Hussain.
अब लाडली बेटी की शादी के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं, क्योंकि आपके शहर SIWAN में खुल गया दुल्हन प्लाजा। रेयान कम्प्लेक्स ग्यारहवीं मस्जिद के नजदीक शेख मोहल्ला SIWAN. दुल्हन प्लाजा लेकर आया है designer lehenga, suit, designer sari, bedsheet, नकाब, दुपट्टा, तौलिया, fancy ladies purse, sofa cover set और तो और दुल्हन के लिए वह सब कुछ जो SIWAN में कहीं भी नहीं मिलेगा। त्योहारों के रंग दुल्हन प्लाजा के संग पूरे SIWAN में ऐसा प्राइस भी नहीं मिलेगा। तो आज ही चले दुल्हन प्लाजा रेयान कॉम्प्लेक्स ग्यारहवीं मस्जिद के नजदीक शेख मोहल्ला SIWAN. पते तक पहुंचने में अगर कोई भी परेशानी हो तो गूगल पर भी मैप अवेलेबल है। संपर्क नंबर है nine three three four zero six seven four zero seven. वहीं दूसरा संपर्क नंबर है six two zero five seven five eight seven one two.
विगत पंद्रह वर्षों की सबसे पुरानी exclusive showroom Shivaliya fashion, Ajit complex, JP Chowk, Siwan. यहाँ आपको मिलेंगे Monte Carlo, Spykar, Jockey, Van Heusen, Pan America, Cotton County के एक से बढ़कर एक jeans, T shirt, shirts, formal pants, ladies and gents undergarments वह भी उचित दरों पर उपलब्ध हैं। त्योहारों के रंग शिवालया फैशन के संग। लगन या त्योहारों पर ब्रांडेड कपड़ों की अगर खरीदारी करनी हो तो आज ही चले Shivaliya fashion, Ajit complex, JP Chowk, Siwan. Mobile number double nine zero double five.